अमेरिकन पिटबुल टेरियर जो कि पूरे वर्ड में फेमस है अपने अटैक्स की वज़े से अपने अग्रेसिव नेचर की वज़े से जिसे हम लोग APBT के नाम से भी जानते हैं तो आज के हमारे इस प्रेश्टोपता डोग बीड की सीज़ में हम बात करेंगे इसी बीड के बारे में जो है APBT तो गैस अगर आप लोग इस ताइड़ी डोग फीड को परचेस करें तो एक चीज़ आप लोग को दस बार सोचनी पड़ेगी कि क्या इस डोग पीड को आप लोग ऐसे कमपेने डोग पीड परचेस करना चाते हैं क्या फिर अपने स्टेटस सिंबल के लिए क्योंकि जो लोग शोफ के लिए डोग को परचेस करते हैं वो अपने डोग ती उतनी केर नहीं कर पाते जितने की एक डोग लवर कर सकता है और एक चीज़ और आप लोग को ध्यान में रखनी होगी कि क्या आप लोग इन डोग की नीट्स को पूरा कर सकते हैं जैसे कि इनकी डाइट, सोसलिजेशन, ट्रेनिंग, एंड फीजिकल एकसेसाइज बाकी एक चीज़ माँ आप लोग को बता दूँ कि पपीस काफी तगड़ी क्वालेटी में हैं और पैडिकरी रिजिस्टर हैं और इनके जो फादर हैं भाई वो तो डारक्टी इंपोर्ट हैं जिसके बारे में मैं आप लोग को आगे फीडियो में बताऊंगा और एक चीज़ और आप लोग को समझने होगी कि जो अमेरिकन पिटबूल टेरियर यानि एपीवीटी होते हैं उनका प्राइस नॉर्मल पिटबूल से बहुत जादा होता है और अमेरिकन पिटबूल टेरियर एक बहुत हाई एनरजी लेवल की डोग पीड है और इनकी एनरजी को वेश्ट कराना भाई काफी ज़रूरी होता है नहीं तो वो चीज़ इनकी अग्रेशन में चेंज हो सकती है क्योंकि अमेरिकन पिटबूल टेरियर एक काफी तगडी फाइटर डोग पीड है और चिन लोग को नहीं बता उन्हें मैं बता दूं कि अमेरिकन पिटबूल टेरियर फड़ी सबसे मस्कुलर डोग पीड है और आप लोग पपी की क्वाड़ी के साथ साथ इनकी एक्टिवनेस देखिए यार पपी कितने एक्टिव हैं और हमेशे आप लोग को एक एक्टिव पपी ही परचेस करना चाहिए ताकि फूचर में आ पहर पाद करते हैं के पिरेंटस के बारे में तो यह देखरें गाईस यह जो आप लोग सक्रीक पर देख रहे हैं यह आंप लोग परचेस करने से पहले हर एक चीज को अच्छे से क्लियर जरूर कर लें तो फिर्ट अगर पपीज की एज के बारे में बात करें तो फिर्ट टू मन्स के हो चुके हैं फैक्षेशन के बारे में मुझे एक कनफर्म नहीं है एंड ओनर की जो लोकेशन है वहन नीम राना अलवर राजस्तान से अगर आप लोग को पपीज पर डिलिवरी भी मिल जाएगी और वो भी पूरे आल ओवर इंडिया में बट अगर आप लोग आसपास से बिलोग करते हैं या फिर डारेट चाना आप लोग के लिए पोसिबल है तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लोग ओनर को विजिट करके इ अगर फाइली इनके प्राइस के बारे में बात करें तो भाई ओनर ने चुछ इनके प्राइस की डिमांड किया है वो मेल की के 30,000 पीस 30,000 रुपे और फीमेल की के 20,000 पीस यानि 20,000 रुपे और डॉंट फ़री प्राइस नेगोशेबल है तो भी डिपेंड आप लोग के उ बाइ